नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल तुक्षाप्तिची में आपका स्वागत है आज का हमारा विशा है होमियोपैथिक मेडिसिन मेनियेश पर्णम के सिम्टम सबसे पहले हम आपसे अनुरोद करेंगे यह कि लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें से एर करें सब्सक्राइब करें बेल बटन दोबारा नए भूलें जिससे कि हमारा अगला वीडियो आपको दिवारुप से बिलता रहे की पिया नोट करें हमारे चैनल का सब्सक्राइब करें हमारे चैनल का सब्सक्रिप्शन प्रियोपकोस्ट है हमियोपैथिक मेडिसिन मेनियेश पर्णम रख्त कंथालि भी आ Kirya के सि्म्टम मासिक धार्म के समय में इस्तिर्यों को कई प्रकार की पर्सानिया नुद्ति करने के लिए मैंनी इस पर्णम औजदी को प्योग लावकारी होता है मासिक धर्म के समय में इस्तिरियों को कई प्रकाति परसानिया होती है और इन परसानियों को दूर करने के लिए मैंनी इस पर्णम औजदी को प्योग लावकारी है रोगी के ऐसे रक्षनों को ठीक करने के लिए मेरी इश्पर्णम और जिगप परियोग करना चाहिए। रक्सराव से समय में योनी से अधिक मातला में खुन बहने लगता है। वैसे देखा जाएं तो मासिक धर्म के समय में कुछ नखुज तो खुन आवसी बहता है। लेकिन जब यह जादा माने लगता है तो इस तरियों को बहुत ज्यादा कमजोरी आजाती है। इस्तियों को बहुत अधिक कमजरी हो जाती है, गर्भासक की उपनी जिली से भी खुन माने लगता है, जब इन लक्षनों से पिडित इस्तिये अधिक कार्च करती है, उसके रोग के लक्षनों में ब्रिदी भी होती है, जब खुन बाता है तो वह जमकता हुआ लाल और ठाके होता है, इसके अधिक लक्षनों में से यदि कोई भी लक्षन यदि रोगी इस तरीक हो गया हो, उसके रोग को ठीक करने के लिए मैनियस पर्णम और जिक उपयोग करना उचित होता है, मैनियस पर्णम और जिकी मुराक, 3X, 6X सक्तियों का परियोग रोग की लक्षनों को आचाहिए, मैं आगे वीडियो में विश्रमात पून विश्रपर मत्वजान गाड़ियों के साथ अभिसाने प्रतुत होंगे, धन्यवाद